प्रिय विद्यार्थियों, आप लोग का स्वागत है आपके ही अपने चैनल एसआरएस क्लासेज में। और मैं आज आप लोग को क्लास ट्वेल्थ इंग्लिश का पोएट्री का पहला chapter character of a happy life का हिंदी एक्सप्लेनेशन बताने वाला हूं, जो कि कंपोज्ड किया गया है Sir Henry Wotton द्वारा। तो मैं आपको बता दूं कि इस चैप्टर में कवि ने खुशहाल व्यक्ति के लक्षण बताए हैं, अर्थात कहने का मतलब यह है कि खुशहाल व्यक्ति के गुण बताए हैं और साथ ही उसके चरित्र के बारे में भी बताया है कि खुशहाल व्यक्ति कैसा बिहेव करता है, उसके अंदर क्या-क्या क्वालिटी होती है। तो चलिए फ्रेंड्स, अब चैप्टर को स्टार्ट करते हैं। हाउ कितना, हैप्पी खुश, इज है, ही वह, बार्न जन्म से, आर या, टाट शिक्षा से। How happy is he born or taught, वह व्यक्ति कितना खुश है जन्म या शिक्षा से। दैट जो, सर्वथ नाट कार्य नहीं करता है, अनदर्स दूसरों की, विल इच्छा से। How happy is he born or taught that serveth not another's will, जन्म या शिक्षा से वह व्यक्ति कितना प्रसन्न है जो दूसरों की इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करता। और कौन व्यक्ति खुश है? हुज जिसका, आर्मर सुरक्षा कवच, इज है, हिज उसका, ऑनेस्ट थॉट ईमानदार विचार। Whose armour is his honest thought, और जिसका सुरक्षा कवच उसका ईमानदार विचार है। एंड और, सिंपल ट्रूथ साधारण सत्य, हिज उसकी, अटमोस्ट स्किल सर्वोत्तम योग्यता है। And simple truth his utmost skill, और सरल सत्य ही उसकी सर्वोत्तम योग्यता है। How happy is he born or taught, जन्म या शिक्षा से वह व्यक्ति कितना प्रसन्न है। That serveth not another's will, जो कि दूसरों की इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करता। और whose armour is his honest thought, और जिसका सुरक्षा कवच उसका ईमानदार विचार है। तथा and simple truth his utmost skill, तथा सरल सत्य ही उसकी सर्वोत्तम योग्यता है। अर्थात कवि ने फर्स्ट स्टेंजा में बताया है कि जो व्यक्ति दूसरों की इच्छा के अनुसार कार्य नहीं करता वो खुशहाल रहता है, और वे खुशहाल रहता है जिसके सुरक्षा कवच उसका ईमानदार विचार है, अर्थात वो हमेशा ईमानदारी पर रहता है। और साथ ही ये बताया है कि वो सदैव सत्य बोलता है, इसी कारण प्रसन्न रहता है।
हुज जिनकी पैशंस तीव्र इच्छाएं, नाट नहीं, his master are उसका स्वामी होती हैं। Whose passions not his master are जिनकी तीव्र इच्छाएं उनका स्वामी नहीं होती हैं। अर्थात कहने का मतलब है जो हैप्पी मैन होता है वो तीव्र इच्छाओं के नियंत्रण में नहीं रहता है। और तीव्र इच्छाओं के अंतर्गत क्या क्या आता है? हर्ष, उल्लास, दुख और क्रोध, इसे ही तीव्र इच्छा कहा जाता है। हुज जिनकी सोल आत्मा इज स्टिल प्रिपेयर्ड हमेशा तैयार रहती है फॉर डेथ मृत्यु के लिए। Whose soul is still prepared for death जिनकी आत्मा सदैव मृत्यु के लिए तैयार रहती है। Untied unto the world with care, untied वो मुक्त रहता है, अनटू द वर्ल्ड संसार के बंधनों से, विथ केयर और साथ ही परवाह से। किसकी पर, किसके परवाह से? ऑफ प्रिंसली लव राजा के कृपा की परवाह से, आर वल्गर ब्रेथ और सामान्य लोगों की आलोचना के परवाह से मुक्त रहता है। Untied unto the world with care of princely love or vulgar breath, जो हैप्पी मैन होता है वो संसार के बंधनों से मुक्त रहता है और राजा की जो कृपा होती है न तो उसकी परवाह करता है और न ही सामान्य लोगों की आलोचना की चिंता करता है। Whose passions not his masters are जिनकी तीव्र इच्छाएं उनका स्वामी नहीं होती। किनका स्वामी? हैप्पी मैन का। Whose soul is still prepared for death जिनकी आत्मा सदैव मृत्यु के लिए तैयार रहती है वही हैप्पी मैन होता है। Untied unto the world with care of princely love or vulgar breath जो कि संसार के बंधनों से मुक्त रहता है और साथ ही परवाह से, चिंता से मुक्त रहता है। किसकी चिंता से या परवाह से? ऑफ प्रिंसली लव राजा की कृपा के, और आर वल्गर ब्रेथ और सामान्य लोगों की आलोचना की चिंता से मुक्त रहता है। अर्थात कहने का मतलब है न ही वे राजा की कृपा की इच्छा करता है और न ही वह साधारण लोगों की आलोचना की चिंता करता है। तो चलिए फिर देखते हैं हैप्पी मैन कैसा होता है। Who hath जो रखता है his life अपने जीवन को, फ्रॉम र्यूमर्स अफवाहों से, फ्रीड मुक्त। Who hath his life from rumours freed जो रखता है अपने जीवन को अफवाहों से मुक्त। अर्थात कहने का मतलब है कि जो हैप्पी मैन होता है वो अफवाहों से मुक्त रहता है, अफवाह पे ध्यान नहीं देता है। हुज जिसकी कंसाइंस अंतरात्मा की आवाज़ is his strong retreat उसका दृढ़ स्थल होती है। Whose conscience is his strong retreat जिसकी अंतरात्मा की आवाज़ ही उसका दृढ़ स्थल होती है, अर्थात वह अपनी आत्मा के आवाज़ के अनुसार कार्य करता है।
हुज जिसकी स्टेट स्थिति can neither flatterers feed चापलूसों के चापलूसी से प्रभावित नहीं हो सकती है। नाइदर माने न ही और फ्लैटर्स मतलब चापलूसी करने वाले और फीड मतलब चापलूसी। Whose state can neither flatterers feed जिसकी स्थिति चापलूसों के चापलूसी से प्रभावित नहीं होती। अर्थात कहने का मतलब है कि जो हैप्पी मैन होता है वो अपनी चाप उसकी चापलूसी अगर कोई करे तो वो प्रसन्न नहीं होता है। नार न ही र्यून विनाश मेक बनाता है ऑपरेसर्स विरोधियों को ग्रेट महान। Nor ruin make oppressors great और न ही उनका विनाश उनके विरोधियों का को महान बनाता है। अर्थात यदि हैप्पी मैन के पास कुछ न रहे, कोई परेशानी में आ जाए, तो वो इतना दुखित नहीं होता है कि उसके विरोधी प्रसन्न हो जाएं और अपने आप को विक्टोरियस फील करें। तो चलिए प्रिय विद्यार्थियों फिर से एक बार रिपीट करते हैं। Who hath his life free from rumours feed, happy man वो होता है जो अपने जीवन को अफवाहों से मुक्त रखता है। Whose conscience is his strong retreat, जो कि अपनी आत्मा की आवाज़ के अनुसार कार्य करता है। Whose state can neither flatterers feed, जिसकी स्थिति चापलूसों के चापलूसी से प्रभावित नहीं होती। अर्थात कहने का मतलब है कि वह अप, हैप्पी मैन अपनी चापलूसी से प्रभावित नहीं होता है। Nor ruin make oppressors great, और न ही उनका विनाश उनके विरोधियों को महान बनाता है।
हु जो एनवीज ईर्ष्या करता है नन किसी से नहीं। दैट जो चांस अवसर पाकर डथ रेज ऊपर उठा हो, उन्नति किया हो। Who envies none that chance doth raise जो किसी से ईर्ष्या नहीं करता है जिसने अवसर पाकर उन्नति किया हो, हैप्पी मैन वो होता है। नार वाइस न ही बुराई करता है। हु जो नेवर कभी नहीं अंडरस्टूड यह समझता है। हाउ कितने डीपेस्ट गहरे वुंड्स घाव आर गिवन दिए जा सकते हैं बाय प्रेज प्रशंसा द्वारा। Who never understood how deepest wounds are given by pray pro praise जो यह कभी नहीं समझता है कि प्रशंसा के द्वारा कितने गहरे घाव दिए जा सकते हैं। अर्थात कहने का मतलब ये है कि जो हैप्पी मैन होता है वो झूठी प्रशंसा से वह कभी प्रभावित नहीं होता है। नार न ही रूल्स ऑफ स्टेट, राज्य के नियमों का पालन करता है, बट रूल्स ऑफ गुड, लेकिन वो अच्छाई के नियमों का पालन करता है। ना rules of state but rules of good, वो राज्य के नियमों का पालन नहीं करता है बल्कि वो अच्छाई के नियमों का पालन करता है। तो चलिए प्रिय विद्यार्थियों फिर से रिपीट करते हैं। Who envies none that chance doth raise, वह किसी से ईर्ष्या नहीं करता है जो अवसर पाकर मौका पाकर उन्नति किया हो, न नार वाइस न ही उनकी बुराई करता है। Who never understood how deepest wounds are given by praise, वह यह कभी नहीं समझता है कि प्रशंसा के द्वारा कितने गहरे घाव दिए जा सकते हैं। अर्थात जो हैप्पी मैन होता है वह झूठी प्रशंसा से कभी प्रभावित नहीं होता है। ना rules of state but rules of good, वह राज्य के नियमों का पालन नहीं करता है बल्कि अच्छाई के नियमों का पालन करता है। हु जो गाड डथ भगवान की करता है, लेट शाम में, एंड और अर्ली सुबह में, प्रेयर प्रार्थना। Who God doth late and early pray, जो भगवान की सुबह और शाम में प्रार्थना करता है। More of his grace, more अधिक से अधिक, ऑफ his grace उसकी कृपा पाने के लिए, then न कि गिफ्ट टू लेंड कोई उपहार के बदले में। Who God doth late and early pray more of his grace than gift to lend, जो भगवान की सुबह और शाम प्रार्थना करता है हैप्पी मैन केवल उसकी अधिक से अधिक कृपा पाने के लिए, न कि उससे कोई उपहार पाने के लिए। एंड इंटरटेन्स और अपना मनोरंजन करता है, the harmless day बिना किसी का नुकसान किए हुए, एंड इंटरटेन्स और मनोरंजन करता है the harmless day बिना किसी का नुकसान किए। तो देखते हैं कैसे करता है अपना मनोरंजन। With a well chosen book or friend, with a well chosen book वे किसी अच्छी बुक के साथ, आर फ्रेंड या अच्छे मित्र के साथ अपना समय व्यतीत करता है। And entertains the harmless day with a well chosen book or friends, वह अपना मनोरंजन करता है बिना किसी का समय का नुकसान किए हुए एक अच्छी किताब के साथ या एक अच्छे मित्र के साथ। तो चलिए फ्रेंड्स फिर से एक बार रिपीट करते हैं। Who God doth late and early pray जो भगवान की सुबह और शाम को प्रार्थना करता है। More of his grace than gift to lend, अधिक से अधिक उसकी कृपा पाने के लिए, न कि उस उपहार के लिए उसकी प्रार्थना करता है। And entertains the harmless day with a well chosen book or friends, और मनोरंजन करता है वह बिना किसी के समय का नुकसान किए हुए एक अच्छी किताब के साथ या एक अच्छे मित्र के साथ। हार्मलेस डे मतलब बिना किसी के समय का नुकसान किए हुए, इंटरटेन्स मतलब मनोरंजन करना, ग्रेस माने कृपा, और जो यहाँ पर देन गिफ्ट्स टू लैंड है ये कंपेरिजन किया गया है, इसलिए इसका अर्थ होता है कि न कि उपहार के बदले में। और यहाँ पर जो लेट है यहाँ इसका अर्थ इवनिंग से लिया गया है, और जो अर्ली है इसका अर्थ सुबह से लिया गया है। दिस मैन ऐसा व्यक्ति, इज फ्रीड मुक्त होता है, फ्रॉम सर्वाइल बैंड्स गुलामी के बंधनों से, सर्वाइल बैंड्स मतलब गुलामी के बंधनों से। This man is free from servile band, ऐसा व्यक्ति गुलामी के बंधनों से मुक्त रहता है। ऑफ होप टू राइज, न ही उसे ऊपर उठने की आशा होती है, आर फियर और न ही भय होता है, टू फॉल नीचे गिरने का। Of hope to rise or fear to fall, न ही उसे ऊपर उठने की आशा होती है और न ही उसे नीचे गिरने का भय होता है। होप मतलब आशा, राइज मतलब ऊपर उठना। लॉर्ड ऑफ हिमसेल्फ स्वयं का स्वामी होता है, दो भले ही नॉट ऑफ लैंड्स भूमि का मालिक ना हो, भले ही ज़्यादा ज़मीन का मालिक ना हो, लेकिन स्वयं का स्वामी होता है। And having nothing he hath all, इसलिए उसके पास न भी कुछ होते हुए फिर भी सब कुछ होता है। अर्थात कहने का मतलब है उसके पास संतोष रूपी धन होता है। तो चलिए डियर स्टूडेंट्स फिर से रिपीट करते हैं। This man is free from servile bands, ऐसा व्यक्ति गुलामी के बंधनों से मुक्त रहता है, अर्थात कहने का मतलब है आज़ाद रहता है। Of hope to rise or fear to fall, उसे न तो ऊपर उठने की आशा होती है और न ही नीचे गिरने का भय होता है। Lord of himself though not of lands, वह भले ही ज़्यादा भूमि का मालिक न हो लेकिन वह स्वयं का स्वामी होता है। And having nothing yet he hath all, और इसलिए उसके पास कुछ न होते हुए भी सब कुछ होता है, क्योंकि जिसके पास भी संतोष रूपी धन रहेगा उसके पास सब कुछ होता है। तो थैंक्स फ्रेंड्स, मैं आशा करता हूं कि आप लोग को ये वीडियो समझ में आ गई होगी और इसमें Sir Henry Wotton ने यही बताया है कि आखिर एक खुशहाल व्यक्ति बनने के लिए हमारे अंदर क्या गुण होने चाहिए और इन गुणों को हम अपने जीवन में उतारें तो हम लोग सदा खुश रहेंगे।